नमस्कार फ्रेंज चलिए अगली रसीपी सुरू करते हैं पनाएगे मुंबई के फेमस बटाटा वड़ा देखे बटाटे को उबाल लिये दो तिन सीथी और हरी मेर्च अधरफ लॉसू रख लेंगे वालो तो चील करके रख लेंगे बटाटे को और मसल देंगे चोटे-चोटे बारिक कर देंगे पाइन में ऑयल डालेंगे इसी तरह से घरम होने था सर्सों के दाने यानि सर्सों और आधा चमज जीरा डालेंगे और गरम हो रहा है तो हम थोड़ा सा मंफली के कुछ दाने डालेंगे और इसको तड़कने तक भूनेंगे यानि मंफली तेष्ट लगे गार सर्सों भी खच्छा न रहें नहीं तो कड़ों लगे गाते से और अच्छे से भ्राय निदी अब एवाब रहें थोड़ा साह थोड़ा साव तड़कने देंगे अच्छे से इसको हिलाते रहेंगे नहीं तो थोड़ा तले में जलेगा और फिर बटाटा डालेंगे हम और उसमें हल्दीद इसको थोड़ा मिलाएंगे हम थोड़ा नमक डालेंगे स्वाधन सार और अध्रक लसुन धनिया हरीमेज सब जो पेश्ट है मिला दिये हैं और हल्दी भी डाल दिये थे थोड़ा सा घरम मसाला डाले थे थड़के में और सब हम मिक्स कर रहे हैं इसी तरह देखे शक पलर आ गया है अभी ठंडा होने के बाद गोल गोल हम बना लेंगे ऐसे बॉल जैसे शारे बॉल बन गए हैं देखे और अभी एक कटोरी हम मैदा लेंगे चान लेंगे तो चान लेंगे बेसं को और उपर पानी डाल करके घोल करेंगे इसी तरह से हम बेसं का घोल बनाएंगे और मिर्ची पावडर एक चमठ डालेंगे नमक डालेंगे और थोड़ा सा खाने वाला सोडा भी डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे एक चुटकी और सब मिक्स करेंगे हल्दी सब डाल करके हल्दी पाउडर और वायल गरम करेंगे हम और बॉल को डाल करके बेशन में अम इसी तरह कडाही में गरम हो गया तेल तो डालेंगे उसी में और इसको हम थोड़ा पकने देंगे और चमचे के सहारे घिलाएंगे और देखिए तीन से 4 मिनट लगता है पकने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है और इस चन्नी से लेके पाहन से छान लेंगे हम इसी तरह देखिए अब थोड़ा सब हिला करके पिर से पलड़बेंगे और छान लेंगे जो लोग हमारे चैनल पे नए आए हैं सब्सक्राइब कर लेजिए आपके एक सब्सक्राइब से हमारे मेहनत का फल है और देखिए हरी मेर्च हम इसको बेशन में लपेट करके तल लेंगे इसी तरह हमारा सब बन गया है हरी मेर्च है देखिए और इधर से हम बना लिए हैं हमारी वीडियो अच्छी लगत लाइक करें सब्सक्राइब करें थाइंक्यो